मन की बात में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जुलाए का महिना यानि मौनसुन का महिना, बारिश का महिना, बिते कुछ दिन प्राकृतिक आपदाओं के कारण चिंता और परेशानी से भरे रहे हैं। यमुना समेत कई नदियों में, बार से कई इलाकों में लोगों को तकलीफ उठाने पड़ी हैं। पहडी इलाकों में भुस्खलन की घटनाएं भी हुई हैं। इसी दवरान देश के पस्चिम हिस्से में कुछ समय पूर्व गुजरात के इलाकों में बीपर जॉय साइक्लोन भी आया। लेकिन साथियों, इन आपदाओं के बीच हम सब देश वाश्यों ने फिर दिखाया है कि सामोहिक प्रयास की ताकत क्या होती हैं। स्थानिय लोगों ने, हमारे एंडिय आरब के जवानों ने, स्थानिय प्रशाशन के लोगों ने दिन रात लगा कर ऐसी आपदाओं का मुकाबला किया है। किसी भी आपदा से निपटने में हमारे सामर्थ और समसाधनों के भूमिका बड़ी होती है। लेकिन इसके साथ ही हमारी सम्वेदन सिल्का और एक दूसरे का हाथ थामने की भावना उतनी ही एहम होती है। सर्वजन हिताय की यही भावना भारत की पहचान भी है और भारत की ताकत भी है साथियों, बारिस का यही समय ब्रुक्षा रोपन और जल्न सवरक्षन के लिए भी उतना ही जरूरी होता है आजन्दि की अमृत महो bindsशो के दरवान बने शाट जार से ज़्यादा अमृत सर्वववरों में भी रोणक बढ़ गई है अभी पचास जार से ज़्यादा अमृत सर्ववरों को बनाने का काम चल भी रहा है हमारे देशपासी पूरी जागुरुकता और जिम्मेदारी के साथ जल सवरक्षन के लिए नए नए प्रयास कर रहे हैं आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं MP के शडूर गया था वहां मेरी मुलाकात पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों से हुई थी वहीं पर मेरी उनसे प्रकृती और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी अभी मुझे पता चला है कि पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है यहां प्रशासन की मदद से लोगों ने करी सों कुओं को वाटर रिचार्ट सिस्टिम में बदल दिया है बारिस का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमीन के अंदर चला जाता है इससे इलागे में भू जलस्तर भी दिरे दिरे सुधरेगा अब सभी गाउवालों ने पूरे ख्षेत्र के करीब करीब आंट सो कुए को रिचार्ट के लिए उप्योग में लाने का लक्ष बनाया है ऐसी ही एक उत्सावर्दक खबर यूपी से आई है कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक दिन में तीस करोड पैड लगाने का रेकॉर्ड बनाया गया है इस अभियान के शुरुवात राज्य सरकार ने की उसे पूरा वहां के लोगों ने किया ऐसे प्रयास जन भागीदारी के साथ साथ जन जागरन के भी बड़े उदारन है मैं चाहूंगा कि हम सब भी पैड लगाने और पानी बचाने के इन प्रयासों का हिस्सा बने